नमस्कार साथियों साथियों हम यहाँ पे एक गुलाम वंश है उसका अध्ययन कर रहे थे, जिसके अंदर हमने कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश इन दो का अध्ययन कर लिया था। उसके बाद में हम यहाँ पे आज 1236 पे आते हैं। 1236 में हम यहाँ पे रजिया सुल्तान है, इनके बारे में अध्ययन करेंगे। ये इल्तुतमिश की बेटी थी, पुत्री थी, तो इसी के बारे में अध्ययन करेंगे। देखिए, दिल्ली सल्तनत के इतिहास की एकमात्र मुस्लिम शासिका और प्रथम तुर्क महिला शासिका भी ये थी, तो हमें याद रखना है। आप ये प्रतीकात्मक चित्र है वो देख सकते हैं यहाँ पे। तो दिल्ली के इतिहास की, सल्तनत इतिहास की एकमात्र महिला मुस्लिम शासिका कौन है? तो ये है रजिया सुल्तान, और प्रथम तुर्क महिला शासिका भी रजिया सुल्तान है, तो ये हमें याद रखना है। रजिया द्वारा पर्दा त्याग कर पुरुषों की भांति कोट और कुला टोपी पहनना शुरू किया, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हो। और इसका ये जो ऊपर वाला है ये 1236 से 1240 ईस्वी, ये जरूर याद रखिएगा। जो इस प्रकार से इस बार rajasthan police का एग्जाम हुआ था उसमें ये डेट पूछ ली थी कब सुल्तान बनी थी 1236 में, तो ये जरूर याद रखना है आपको। इसने बदायूं और तबर हिंद बठिंडा का इक्तादार क्रमशः एतकिन और अल्तुनिया को नियुक्त किया। देखिए, बदायूं का इन्होंने जो इक्तादार है वो एतकिन को किया, और जो तरहिंद का तबर हिंद है जो बठिंडा के अंदर है, इसको अल्तुनिया को इसने नियुक्त किया। अब नियुक्त यहाँ से कर दिया, तो अब इसकी नियुक्ति के बाद ही ये सारी कहानी है वो आगे होने वाली है। तो देखिए क्या हुआ। अब देखिए, अल्तुनिया द्वारा 1240 ईस्वी में सर हिंद का विद्रोह कर दिया गया। अल्तुनिया के द्वारा, किसका यहाँ से इंपॉर्टेंट है, अल्तुनिया के द्वारा 1240 ईस्वी में सर हिंद का विद्रोह कर दिया गया, और इससे मजबूरन रजिया को अल्तुनिया से विवाह है वो करना पड़ा। तो ये भी याद रखिएगा, अल्तुनिया को ने सर हिंद का विद्रोह किया 1240 ईस्वी में और रजिया को अल्तुनिया से विवाह करना पड़ा। 12 अक्टूबर 1240 ईस्वी में डाकुओं ने कैथल के निकट इनको लूटा और इनकी हत्या कर दी थी, जिसके साथ अल्तुनिया और रजिया दोनों समाप्त हो गए। तो रजिया के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं है, इतना ही हमें याद रखना है, ठीक है। एक तो प्रथम मुस्लिम शासिका थी, और इसके अलावा हमें यह भी ध्यान रखना है कब इसका वो 1236 में बनी रजिया सुल्तान, और डाकुओं ने मार दिया था 1240 में। अल्तुनिया ने विवाह किया था, अल्तुनिया के साथ विवाह किया था सरहिंद विद्रोह के कारण, ये भी याद रखना है। इसका असफलता का जो कारण था वो था तुर्की गुलामों की महत्वाकांक्षा, और इसके बारे में जो एक कथन है वो है एल्फिंटस का। एल्फिंटस का कथन क्या है? रजिया अगर महिला नहीं होती तो उसका नाम भारत के महान शासकों में होता। तो ये कथन आपको जरूर याद रखना है क्योंकि कथन एग्जाम में जरूर पूछते हैं, तो याद रखिएगा। एल एल्फिंटस का कथन था रजिया अगर महिला नहीं होती तो उसका भारत के महान शासकों में नाम होता। चलिए अब हम इसके बाद में आते हैं मुजरुद्दीन बहराम शाह के बाद। और मुजरुद्दीन बहराम शाह रजिया के तबरहिंद प्रस्थान के करने के बाद तुर्क सरदारों ने इल्तुतमिश के तीसरे पुत्र बहराम शाह को सिंहासन पर बैठा दिया था। इल्तुतमिश का ये तीसरा पुत्र था बहराम शाह, इसको सिंहासन पर बैठा दिया गया था। 1241 में मंगोलों ने जब पंजाब पर आक्रमण किया तब तुर्की सरदारों द्वारा बगावत कर दी गई और बहराम शाह को बंदी बना लिया गया और बयालीस बारह सौ बयालीस में इसकी हत्या कर दी गई। तो इसके बारे में इतना ही है, ज़्यादा कुछ नहीं है, तो अपन को ये सोचना भी नहीं है। तुर्क सरदारों ने सुल्तान के शासन अधिकार छीनकर नायब या नायब मामलिकात को सौंप दिए थे। ये पद एतकिन को दिया गया था। अब देखो तुर्क सरदारों ने जितने भी सुल्तान के अधिकार थे वो सारे छीन लिए गए और वो अधिकार है वो नायब को दे दिए। नायब को ही नायब मामलिकात कहते थे, इसको सौंप दिए थे। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और इस पद पर एतकिन है उसको ये दिया गया। तो पहला नायब कौन बना? पहला नायब एतकिन बना, ये हमें याद रखना है यहाँ पे, ठीक है। ये पद एतकिन को दिया गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। अलाउद्दीन मसूद शाह। तो अलाउद्दीन मसूद शाह इल्तुतमिश के पुत्र सुल्तान फिरोज शाह का पुत्र था, ठीक है, यानी इसका पोता था इल्तुतमिश का। और इसके शासन की समस्त शक्तियां नायब के पास थी, जैसा हम पढ़ चुके थे कि सरदारों के द्वारा ये सारी सरदार सुल्तान की सारी शक्तियां छीन ली गई थी और नायब को दे दी थी, नायब मामली मामलिकात को दे दी थी। एतकिन था, ये हमने पढ़ ली थी, ठीक है। अमीर हाजिब के पद को प्राप्त करने के बाद बलबन ने अपनी शक्तियां बढ़ाना शुरू कर दिया। अब देखो यहाँ पे बलबन शुरू हो जाता है। बलबन है उसके द्वारा अमीर ए हाजिब का पद है वो प्राप्त किया। तो याद रखिएगा किसके शासनकाल में ये पद प्राप्त किया इन्होंने, अलाउद्दीन मसूद शाह के। जून 1246 ईस्वी में बलबन ने इसको सिंहासन से हटा दिया। लो भाई, बलबन ने इसको सिंहासन से हटा दिया और मसूद को कारागार में इसकी हत्या कर दी गई या मृत्यु हो गई। अब बात करते हैं हम नासिरुद्दीन मोहम्मद की। ये 1246 से 1265 तक रहा। और अब देखो यहाँ पे बलबन है, इनके द्वारा इसका सेवा की गई थी एक तरह से एक तरह से। देखिए 16 वर्ष की अवस्था में 10 जून 1246 को सिंहासन पर बैठा दिया था इसको बलबन ने, ठीक है। इसके सुल्तान बनने के समय सुल्तान और उसके तुर्की सरदारों के बीच चल संघर्ष चल रहा था। महमूद के सुल्तान बनते ही ये जो समाप्त है वो हो गया था। देखिए जब ये सुल्तान बन रहा था उस समय सुल्तान और उसके जो तुर्की सरदार थे उनके बीच में आपस में संघर्ष चल रहा था और इसके सुल्तान बनते ही ये सारा समाप्त हो गया।
नासरुद्दीन के शासनकाल में समस्त शक्तियां बलबन के पास थी, क्योंकि भाई बलबन ने ही जब इसको बनाया था तो बलबन के पास ही इसकी समस्त शक्तियां रहेगी, तो ये स्वाभाविक था। इसने बलबन को बारह सौ उनपचास ईस्वी में उलुग खां की उपाधि दी। देखिए बलबन को बारह सौ उनपचास ईस्वी में इनके द्वारा उलुग खां की उपाधि दी गई। तो ये इम्पोर्टेंट है कि बलबन को उलुग खां की उपाधि किनके द्वारा दी गई, तो हमें ध्यान रखना है नासरुद्दीन महमूद को। नासरुद्दीन महमूद के द्वारा बलबन को बारह सौ उनपचास ईस्वी में उलुग खां की उपाधि दी गई। ठीक है, महमूद ने बलबन को नायब एवं मामलिकात के पद को कानूनी रूप देकर शासन के संपूर्ण अधिकार बलबन को सौंप दिए थे। देखिए महमूद के द्वारा बलबन को नायब मामलिकात के पद को कानूनी रूप से दे दिया गया था और शासन के जितने भी सारे अधिकार थे वो सारे बलबन को दे दिए गए थे। ठीक है, याद रखिएगा। नासरुद्दीन महमूद की मृत्यु हो गई और उसके पश्चात बलबन ने स्वयं को सुल्तान घोषित करके अपना उसका उत्तराधिकारी बना दिया। तो ये अपने यहाँ पे बढ़े। अगला जब अपनी क्लास होगी उसके अंदर हम बलबन के बारे में पढ़ेंगे कि बलबन और उसके जो अन्य जो हुए थे उनके बारे में पढ़ेंगे, और गुलाम वंश को अगली क्लास में हम ख़त्म कर देंगे। उसके बाद में शॉर्ट नोट्स लेके आएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि हमने गुलाम वंश में क्या पढ़ा, और उसी के बाद गुलाम वंश के बाद में जो अपना नेक्स्ट वंश आएगा उसके अध्ययन करेंगे। तो उम्मीद करूंगा आपको पसंद आएगा। तो इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आप हमारी वेबसाइट jepybhakar dot com से डाउनलोड कर सकते हैं। चाहे तो आप गूगल में ये नाम लिख के भी सर्च कर सकते हैं, और चाहे तो आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के थ्रू है वो भी आप मिल सकते हैं। हमारी डेली है वो पीडीएफ फाइल है वो आती है ग्यारह बजे, और आज इस इतिहास की जो पीडीएफ फाइल है वो आपको मिलेगी चार बजे। चार बजे आपको आज इसकी पहली पीडीएफ फाइल वो आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी, तो वहाँ से डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। मिलेंगे एक नई क्लास के साथ, तब तक ले अलविदा। जय हिंद, जय भारत। क्लास अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, और कमेंट जो आप करते हो भाई बहुत अच्छे लगते हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो इस प्रकार से कमेंट भी ज़रूर किया करें। Thank you.